मिगलायर सरकार की सिक्सा विवाग की सलाकार हिमावाया मुक्तान संक्लियंग ने कहा है कि MDA 2 सरकार ने सर्वर सिक्सा अभियान सिक्सकों के लिए कई पहल की है और जल ही SSA सिक्सकों के लिए कैपिंग वैतन में 52 करोर रुपया जारी करेगी 29 अगस को SSA सिक्सकों की सम्मेलन साब अभिनंदन कारिक्रम की मोके पर बोलते हुए संक्लियंग ने कहा सरकार SSA सिक्सकों को जो कैपिंग मांदन प्रदान करने थे वो प्रक्रिया में है फाइल पहले ये विवाक से आगे बर्ष चुकी है और एक बार सरकार इसे जारी करने क बात SSA सिक्सकों के लिए 52 करोर रुपे जारी करने में सक्सम होंगे उन्होंने बताये कि सरकार ने 52 करोर रुपे की आलावा वर्षों से लंबित बकाया भी जारी करने का आश्वासन दिया है आके संक्लियंग ने कहा बकाया कि पहले किस जून में जारी की गई थे दूसरे इस मेने जारी की गई है और वेतन देने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। संक्लियन ने कहा कि जहां सरकार SSA सिक्षकों की सभी मुद्दों का समाधन कर रही है। वही सिक्षा बीबाक ये देखना चाहेगी कि आने वाले दिनों में सभी SSA स्कूलों में सिक्षा की स्थर म क्या शुकी है। जाओ हो videos for years together the present government has produced already the first has assured as assured by the honorable chief minister on the floor of the house in the episode assembly that the installments the areas of ending for the SAC teachers would be addressed at the earliest possible and that already has been released the first installment has already been released in the month of June and now normally we would like to release the second installment in the month of December but due to the availability of fund made available by the Honourable Chief Minister, even the second installment of the area has already been अबप्रवारी मातब लिघ एक्राव मेए्ना EU कर भी नहीं करेंД में जytो कि भी अरना श्याले लिगूए प्रिछ आने कर लिदिल्स के अव्रवरतником कि मुझे जले तेनिय एक्रावारी ओतून पर बहूम रहेरा रहेते हईं मुझे वहां और दो नहीं हो एक टो एक से आगा है अगर इन अगरो अगरोड़ को बीडिया है